दोस्तों, आज आपको बताएँगे बैगन लगाने की विधि। ये देखिए, मेरा बैगन छः साल का प्लांट है और छः साल से ये इतना ज़्यादा फल रहा है। अगर आपका एक प्लांट इतना बड़ा हो जाएगा, इसमें एक सौ बैगन बराबर रहता है। हरदम मतलब आपको महीने में जाके ये 200-300 बैगन आराम से दे देता है। हर एक सप्ताह एक सौ के करीब बैगन इसमें आ जाता है, क्योंकि ये पूरा गाछ की तरह बन गया है और मैं इसे छः साल से ऐसे ही छोड़ दिया हूँ और ये एकदम फुल ऑर्गेनिक है और ये हर एक साल इसका डेड हेडिंग कर देता हूँ, जो कि मैं सितंबर, अक्टूबर में जाके इसे काट देता हूँ थोड़ा और थोड़ा छोट करके उसके बाद फिर ये अपने आप ग्रोथ ले लेता है, फिर ग्रोथ में आ गया है। ग्रोथ में आने के बाद देखिए इसमें कितना छोटा छोटा बतिया मतलब इसका छोटा छोटा आया है और इसे लगाने के विधि की बात करें, मैं ये कंटेनर में लगाया हूँ। ये अब बीज से मैं तैयार किया हूँ और बीज से लगाने में बहुत आसान रहता है। ये कंटेनर में देखिए नीचे वाला जो सूट होता है उसे मैं बराबर हटा देता हूँ, क्योंकि इसमें फल नहीं आता है। आप कहीं भी जाइएगा उसमें आपको फल नहीं मिलेगा। अगर मेरे वीडियो पे पहली बार आए हैं तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करें। मैं पूरा अंत तक बताऊंगा कैसे बीज से लगाया जाता है और क्या-क्या करना चाहिए और कितना दिन पे आप क्या कीजिएगा। ऐसे तो इसका बीज की बात करें तो देखिए ये इतना सारा बीज है और ये हरा वाला है। इसमें बहुत सारा मतलब चार पांच रंग का बैगन आता है। हर एक कंपनी का अलग अलग आता है। आपको हाइब्रिड कंपनी की बात करें तो सिंजेंटा, बी एन आर, नामधारी, ये सब कंपनी है। बी एन आर का दो, दो तीन वेराइटी आता है और रेड करके आता है, भगवा कलर भी आता है, बहुत सारा कलर आता है, बड़ा बड़ा भी आता है, हरा वाला बड़ा आता है। कुछ चोखा के लिए मतलब लिट्टी चोखा वाले में भी प्रयोग किया जाता है। तो आप जैसा बैगन चाहिएगा इतना बीज ले लीजिए। यही बीस बीज आपके लिए अगर गमला में लगाना चाहते हैं तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि बीस बीज अगर बीस गमला में आप लगाइएगा तो जाके आपका पूरा होगा। हम इसे कुछ ज़मीन पे लगाएंगे, कुछ गमला में लगाएंगे, कुछ कहीं लगाएंगे, इसे करके पूरा कर लेंगे। मेरे पास पाँच रंग का बैगन है, मैं थोड़ा थोड़ा सभी का बीज लगा दूंगा, पाँच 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 करके। और ये पूरा देखिए इसमें डाल दिया हूँ, मतलब थोड़ा अलग अलग करके डाला हूँ। इसे आप पानी में अगर रखना चाहते हैं तो पानी में फुला दीजिएगा तो बहुत अच्छा चलेगा। और इसमें जाके आप ये भी कर सकते हैं, वो कोई भी आपके पास जो कि साफ उफ हो, मतलब जो आप फंगिसाइड होता है उसमें लपेट के आप इसे लगा सकते हैं। और थोड़ा पानी का छिड़काव करके उससे आप ये बीज को मतलब सौग करके और उसे रख दीजिएगा तो वो जो होता है अकुड़ने में ठीक रहेगा। अकुरन जैसे ही आ जाएगा उसके बाद इसे पानी दे रहा होता। अगर आपको बताए तो ये अकुरन आ जाएगा, लेकिन चार पाँच दिन में अगर आप इसे सॉगिंग कर दीजिएगा फंगिसाइड में और थोड़ा फूलने के लिए छोड़ दीजिएगा तो आराम से आ जाता है चार पाँच दिन में। और ये देखिए कंटेनर में मैं जिसमें बैर का प्लांट लगाया था उसी में इसे लगा दिया हूँ। ये पचपनवा दिन का है तो ये आराम से अपने आप हो जाएगा और इसमें फल देना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि फूल आना स्टार्ट हुआ है। और इस पर सबसे अच्छा होता है मीराकुलान रोगर का स्प्रे लोग कर देते हैं, अगर ऑर्गेनिक आप उपजाना चाहते हैं मेरी तरह तो आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा वर्मी कंपोस्ट डालें। मैं इसमें मतलब इसमें जो बैर का प्लांट था उसी में इतना ज़्यादा मैं डाल दिया हूँ वर्मी कंपोस्ट और मिट्टी मिला के, जो ये प्लांट आराम से वो खूब ग्रोथ ले रहा है, इतना ग्रोथ ले रहा है। और ये बड़ा वाला जो छः साल का मैं प्लांट बताया था उसमें है और उस पर इतना ज़्यादा फूल फल आ गया है। इसमें मैं बीराकुला रोगर का स्प्रे इधर आके कर दिया हूँ। पहले नीम ऑयल का स्प्रे करता था, मीराकुला रोगर से ये होता है अगर फूल फल नहीं आता है पहली बार मैं ये इसमें बांट देता हूँ, क्योंकि थोड़ा एक बूंद या दो बूंद डाल के ही बांटता हूँ, ज़्यादा नहीं बांटता हूँ, जिससे कीड़ा बहुत लग रहा था तो कीड़ा उससे कंट्रोल हो जाएगा। कीड़ा से जैसे ही कंट्रोल इसमें आएगा उसके बाद फल देना इतना स्टार्ट कर देता है, इतना स्टार्ट कर देता है जो आप जान के चौंक जाइएगा। ये छः सालों से इतना ज़्यादा फल, मतलब एक बार पहली बार तो मैं इसका स्प्रे कर देता हूँ जिससे यह फल फूल धर लेता है। फिर अक्टूबर नवंबर में जाके इसे अक्टूबर में काट देता हूँ, फिर जाके ये अपने आप ग्रोथ ले लेता है। अभी तक नवंबर आप आ गया है, अक्टूबर मतलब एक महीने में थोड़ा ऊपर से ही काटता हूँ, मतलब आपको वही अंत का सूट काट देता हूँ, जिससे ये ग्रोथ खूब अच्छा ले और खूब अच्छा फल देना स्टार्ट करे। और इसका फल भी लोग कहते हैं जितना पुराना हो जाता है तो फल ख़राब हो जाता है, वो ऐसा नहीं होता है। ये ग्राफ्टेड है, एक तरह से ग्राफ्टेड वाला अलग आता है। ग्राफ्टेड वाला देसी बैगन जो होता है उसमें कोई कंपनी का बैगन को सटा दिया जाता है कटिंग करके, भी कटिंग करके, और उसे ग्राफ्टेड कर दिया जाता है, जिससे ये होता है आराम से ये प्लांट बड़ा होने लगता है और जितना ग्रोथ लेगा उतना ही बड़ा होगा। और आप इसका बड़ा इस कदर समझ सकते हैं, जो जितना बड़ा आप चाहिएगा उतना बड़ा ये हो जाएगा। और आप इसका बड़ा करने का इन द सेंस देखिए, जो आप इसका एक तरह से गाछ बन जाएगा। अगर एक कंटेनर में लगा रहे हैं तो फुल कंटेनर हो जाएगा, इतना बड़ा हो जाता है। अगर छोटा कंटेनर है तो हम कंटेनर तो बहुत बड़ा रखे हुए हैं। अगर आप गमला में लगाना चाहते हैं तो चौबीस इंच का गमला में आराम से लगा लीजिए, तो ये आराम से चल जाएगा। और चौबीस इंच का गमला में तो एक तरह से समझिए जो आपको आराम से ये फूल फल देना स्टार्ट कर देता है और एक तरह से दो के जी तीन के जी फूल फल देता है। और जितना ज़्यादा आप फूल फल लेना चाहते हैं वर्मी कंपोस्ट और मिट्टी, मतलब जितना ज़्यादा दीजिएगा, एक दो के जी दे दीजिएगा तो उतना ज़्यादा आपका फूल फल हो जाएगा। और इतना फूल फल होगा जो आप समझ सकते हैं, जो आप पूरा घर के लिए अगर पाँच प्लांट इतना बड़ा बड़ा हो जाए तो आपको पूरा घर के लिए आराम से हर एक सप्ताह खूब फूल इससे बैगन मिलेगा और जितना मिलेगा वो आपके लिए बेनिफिट हो जाएगा। और इसमें तीन चार कलर का मैं रखता तो तीन चार वाला रहता, इस बार छः कलर मैं लगाऊंगा और आगे वीडियो आते रहेगा, इसलिए पूरा वीडियो आप अंत तक देखते रहिए और सभी वीडियो आएगा तो इसलिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। और ये हरा वाला जो है ये बड़ा बड़ा मोटा होता है। धन्यवाद।